हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे channel Kazma cook with Josh को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आज हम बनाते हैं ande ka Magaz, जो कि बहुत ही पुराने तरीके से हमने बताए हैं, सिखाए हैं आपको। तो इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। ये हमारे नानी दादी का तरीका है। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हम लेते हैं 8 अंडा। देखें, तो चलें आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लेते हैं एक पैन और उसमें पानी डालते हैं लगभग 4 कप के अंदाज़, और उसे थोड़ा उबलने देते हैं। जब तक हमारा पानी बॉयल होता है तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो हमने 2 अंडे लिए हैं, देखें, और उसमें हमने 2 पिंच नमक डाला है और उसे अच्छे से हम फेंट लेते हैं ताकि इसमें लम्स नहीं बने। देखिए अच्छे से फेंट चुके हैं। अब हम पानी में लगभग हमारा उबाल आ चुका है। अब देखें इसे हम ऐड कर देते हैं पानी में। आप चाहें तो 4 अंडा भी एक साथ डाल सकते हैं, लेकिन हमने 2-2 अंडे करके डाले हैं 8 अंडे को। देखें ये अंडा हमारा पक चुका है। देखें पानी में हमने डाला है, इसमें कोई भी तेल हमने ऐड नहीं किया है। कितना बढ़िया लग रहा है देखें। अब इसे हम पलट लेते हैं। ये टूट जाए तो कोई बात नहीं है। इसे हमने पलट लिया था। अब थोड़ी देर इस तरफ भी हम पका लेते हैं ताकि अंडा जो है ये अच्छे से पक जाए। तो देखें ये पक चुका है। अब इसे हम निकाल लेते हैं, पानी हटाकर पानी को छान लेते हैं, पानी को सेपरेट कर लेते हैं और अंडे को सेपरेट हम कर लिया है। देखें इस तरीके से। इसी तरीके से हमने सारे अंडे को बना लिया है दो दो करके। देखें जो बड़ा पीस है उसे हम थोड़ा छोटा कर लेते हैं इस तरीके से, और जो मीडियम साइज़ का पीस है उसे छोड़ देते हैं। तो देखिए हमने पीस बना लिया है और सबको हम एक साइड रख देते हैं। अब हम एक कढ़ाई लेते हैं और उसमें 150 ग्राम हम तेल लेते हैं। देखिए तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हमने 3 प्याज का पेस्ट बनाया था उसे भी हम डाल लेते हैं। देखें ये मस्टर्ड ऑयल है और इसे थोड़ा सा हम चला लेते हैं। अब इसमें हम लहसुन का पेस्ट डालते हैं 4 टेबलस्पून। हमने इसमें अदरक ऐड नहीं किया है क्योंकि इसमें अदरक नहीं जाएगा। और हाफ टेबल स्पून इसमें हमने हल्दी डाला है और half tablespoon red chilli powder, half tablespoon Kashmiri red chilli powder और हाफ टेबल स्पून इसमें नमक जाएगा। एकदम ये सही अंदाज़ है नमक का। तो देखें इसे अच्छे से हम थोड़ा चला लेते हैं।
अब इसे हम ढककर कम से कम पाँच मिनट तक मसाले को भून लेते हैं। पाँच मिनट हो चुका है। देखें मसाला हमारा सारा भुना गया है, तेल मसाला छोड़ दिया है। देखें इस तरीके से। अब इसमें हम हाफ टेबल स्पून गरम मसाला ऐड करते हैं और उसे भी अच्छे से हम भून लेते हैं। अब देखें जो बचा हुआ पानी था, अंडा जिसमें हमने पकाया था, बॉयल किया था, उसे भी हम इसमें डाल लेते हैं ताकि इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आए। और हमने एक कप लगभग पानी इसमें ऐड किया और एक कप अंडे वाला पानी था, यानी कि दो कप पानी हमने ऐड किया है। अब इसमें देखें अंडा ऐड कर देते हैं। देखें जो हमने गर्म पानी में इसको बॉयल किया था उसे, और इसे हमें हल्के हाथ से चलाना है या फिर हम कढ़ाई को थोड़ा हिला हिला कर बनाते हैं ताकि अंडा चूर नहीं हो। देखें इस तरीके से हमने ग्रेवी में हल्का हल्का इसे चलाना है और घुमा के ही पकाना है। देखें अब इसे हम पाँच मिनट तक ढककर छोड़ देते हैं ताकि अंदर इसकी ग्रेवी चली जाए अच्छे से। पाँच मिनट हो चुका है।
देखें कितना बढ़िया ande ka Magaz हमारा बनकर तैयार हुआ है। अब देखें इसमें थोड़ा हम गार्निश के लिए धनिया की पत्ती डालते हैं। ये फ्रेश धनिया की पत्ती है, आप चाहें तो कस्तूरी मेथी भी डाल सकते हैं। देखें कितना बढ़िया लग रहा है, कितना बढ़िया दिख रहा है हमारा ande ka Magaz। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें मेरे स्टाइल से, मेरे तरीके से, आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगा। ये नानी दादियों के ज़माने का ande ka Magaz है, तो इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। एक बार तो ट्राई करना बनता है। ये ब्रेकफास्ट में हो या फिर लंच या फिर डिनर, सब में ये अच्छा लगेगा। बच्चे को आप लंच बॉक्स भी दे सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी रेसिपी है और बच्चे भी बहुत ही शौक़ से खाते हैं। बच्चे बूढ़े जवान इसे सब पसंद करते हैं।
ande ka Magaz रोटी चावल सभी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो थम्स अप दें, कमेंट में ज़रूर बताएं कि आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है और मेरे वीडियो को ज़रूर शेयर करें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है, और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी एक अच्छी सी नई सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान, अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.